दोस्तों मेरा नाम सुरेश यादो फारमंदर जनलेश किसी जागरण से आज हम एक ऐसे किसान के पास आए हैं जो यहां पर तर्बुज की खेती कर रहे हैं और अच्छा इंकम कमा रहे हैं यहां पर राजस्तान के पुन्याना गाम है जहां पर यह किसान खेती कर रहे हैं यह काला तरबुज होता है उसकी खेति कर रहे हैं क्योंकि ये खराब कम होता है और ये छोटा ही स्वादिश्ट होता है मार्केट में क्या भाव रहता है और इसको इनका लगाने का तरीका देखते हैं कोई किसान अगर लगाता है तो ये कितने दिन में पक्कर तयार होती है अपना प्रीचे बताई साथ, नाम क्या부터 लगा गया थो एक बार लगाने का प्रोसिस बताई pracy इसको किस परकार से तयान किया जाता है से तयार के तो किया इसमें फोर खॉट हडशा विरे काड तो किसमें बेड़ डाल जाता है प्र विरे कड़ी साना इस कि चीट बेड़ बेडह कि तरस alar आते है उने वागाए जाता है इसके दूर्म से कम एक मीठर है मुप बेज लगाने का है इसको कितने डिस्टेंस पर लगाए जाता है अधिड़े पिट फ़े पेल पेल जाती है कोई भी किसान भाई अगर तर्बुज की खेती करता है तो हमें बल्ले-पाले की करने चाहिए इसका रिजन यह है कि अगर हम काले तर्बूज की खेती करते हैं तो यह स्वादिश्ट जैदा होता है थोड़ा और दूसरा यह है कि इसमें थोड़ा वाइरस से वो कम फैलने का डर रहता है और जो इसमें तर्बूज में पानी देने का समय होता है वो हम डेली हमें एक से डेड गुंठा देना ही पड़ता है ताकि जो इसकी बेल है वो चालू रहे और बेल चालू रहेगी तो इस वे अंदर नए नए फलोवर बनेंगे और इसमें टाइम टाइम पे मेडिशन भी दिनी पड़ती है फलोवर सेट करने के लिए जैसा कि राजस्तान में अभी तोड़ा सा के इन्वारिमें इन्वार्थ नहीं होने करन फालचेट नहीं हो पाया है और वैसे हमारे तरभू से दससे पंदरा दिन बाद में प्लाई स्टार्ट हो जाएगी और अभी हमारे पास ककड़ी केती चल रही है और इसकी तुड़ाई आराम से हम स्टार्ट कर देंगे इंगे लग बग तीन सा तो इसको भी लगाने से कितना प्रोफिट हो जाता है प्रोफिट तो क्या वता है लेकिन पिर भी यह तो क्या है कि अध्रम जैसे कि तोड़े बहुत पर जबावात है जाते हैं जाते हैं नहीं स्कूप धन्यवास आपने अपना आपकीमति समय में जीदी झाल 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 झाल